ओम शांति। 25 मार्च 2022 की साकार मुरली से homework. Aaj ki Murli se हम स्वमान लेंगे, मैं हीरो पाठधारी हूँ। हीरो पाठधारी सदा खुशनुमा रहने वाला और खुशियाँ बांटने वाला, क्योंकि हीरे तुल्य जन्म मिला है, हीरे तुल्य जीवन मिला है और ज़ीरो बाप के साथ पाठ बजाने का भाग्य मिला है। इसके लिए विजन बनाएंगे। साक्षीपन के आसन पर विराजमान होकर बाबा को अपना साथी बना करके बाबा के गुण, शक्तियाँ, संस्कारों को अपने अंदर भरते जाएंगे। सर्व शक्तियाँ, सर्व खजानों के फुल स्टॉक के द्वारा बाबा के साथ विश्व की आत्माओं की सेवा करेंगे। जैसे माया के वश आत्माएं दुखी आत्माओं को खुशी का, शांति का अनुभव कराएंगे, खुशियां बांटेंगे। इसीलिए आज कर्म करते समय इस स्मृति में रहना, आदि से अंत तक मैं पाठ बजाने वाली हीरो पाठधारी आत्मा हूँ। श्रेष्ठ जन्म है, श्रेष्ठ भाग्य है, तो श्रेष्ठ स्मृति से हर कर्म श्रेष्ठ होते जाएंगे। Aaj ki Murli se धारणा के लिए पॉइंट लेंगे। बाबा ने कहा कि शिव बाबा आकर तुम्हें जिए दान देता है, इसलिए जीते जी मरकर माला में पिरोने लायक बनना है। जिए दान देना अर्थात हमारा ये पवित्र जन्म है, हमारे नए संबंध, नए संस्कार, नया जन्म, इसमें मैं आत्मा कहाँ तक रहती हूँ ये चेक करना है। और माला में पिरोने लायक बनना, विजय माला में पिरोने लायक बनना अर्थात कर्मातीत बनकर जीवन मुक्ति का संपूर्ण निर्विकारी स्थिति का अनुभव करना। इसकी विधि बताई बाबा ने, देह भान, देह अभिमान, देह के संबंधों को भूल एक बाप को याद करो। तो देह भान से मुक्त होने के लिए बाबा ने विधि बताई, अशरीरी बनो। तो आज सारा दिन दादी जानकी की तरह ये पाठ पक्का करेंगे, मैं कौन।
और मैं कौन के लिए बाबा ने बोला अपने को आत्मा निश्चय करो। जैसे ही हम अपने को आत्मा निश्चय करते हैं तो जैसा निश्चय होता है वैसे ही संकल्प होते हैं, वैसी ही स्थिति होती है और वैसे ही संस्कार व कर्म हो जाते हैं। तो इसलिए देह भान से मुक्त होने के लिए इस विधि को यूज़ करेंगे। देह अभिमान से मुक्त होने के लिए जो भी विशेषताएं और गुण है वो उसको प्रभु प्रसाद समझेंगे। और देह के संबंधों से मुक्त होने के लिए आज बाबा के साथ बाप, टीचर, सतगुरु के संबंध से बार-बार अभ्यास करेंगे, अनुभव करेंगे इसकी प्राप्तियों को। जैसे पिता के संबंध से बाप से वर्षा मिलता है विश्व की बादशाही का, तो निराकार बाप निराकार आत्मा को एडॉप्ट करते हैं। तो मैं आत्मा बाबा से संस्कारों का वर्षा और विश्व की बादशाही का वर्षा ले रही हूँ, इस स्मृति में रहेंगे। और टीचर के संबंध से आदि मध्य अंत का बाबा नॉलेज देते हैं, इस नॉलेज से ही आत्मा के अंदर धारणा होती है। तो बाबा ने ड्रामा की नॉलेज दी जिसको स्मृति में रखकर आज सारा दिन खुश रहेंगे। और सतगुरु के संबंध से बाबा हमें मुक्ति और जीवन मुक्ति में ले जाते हैं। तो इसलिए बाबा ने कहा विकारों में मत जाना, और कहा कि इस समय तुम्हें एक बाप को ही याद करना है और उसकी श्रीमत पर चलना है। इस तरह तीनों संबंध से बाबा की डायरेक्शंस को और प्राप्तियों को स्मृति में रखते हुए आज हम विजय माला में पिरोने की विशेषताओं को धारण करेंगे। ओम शांति।